नमस्कार दोस्तों अगर हम बात करेंगे human resources की तो हमें को experienced person या experienced teacher ही बता सकता है कि हमारे life में आगे बढ़ने के लिए हमारे career में growth करने के लिए हमें कौन से कौन से points जरूरी है जो हमें ध्यान में रखना चाहिए और उन पे अमल करना चाहिए तो देखते हैं आज हमारे साथ श्री अतुल्य जी जुड़े हुए है अतुल्य जी I am welcome करता हूँ मैं आपको हमारे दर्शकों के लिए अतुल्य गोस्वामी जी एक बड़े और काफी renowned company के इंडिया के लिए head HR के तोर पे काम संबालते हैं और उनसे हमारे जानेंगी या कोई इंपलॉई या करियर ग्रोथ करने के लिए उनके पास ऐसे कौन से थ्री इंपोर्टेंट पॉइंट्स, थ्री इंपोर्टेंट स्किल्स होने चाहिए जो उन्हें उनके करियर में ग्रोथ करने के लिए इंपोर्टेंट है Sir, please share your valuable insight to our audience बहुत बहुत धन्यवाद, पहले तो यह मौका देने के लिए कि audience से बात करने का मौका मिला आपके माधियम से जैसा कि आपने बोला HRM, हिंदी में अगर हम बात करें तो हिंदी में हम बोलते हैं मानफ, संसाधन, दिकास या प्रवंधन, right, management So, उसके अंदर अगर आप बात करेंगे कि कौन से वो तीन success criteria हैं जो आपको grow करने में help कर सकते हैं जो मैंने अपने 15 सार के experience में देखे हैं, जो कभी fail नहीं होता है वो पहला चीज होता है emotional intelligence जो जिन लोगों में आप देखोगी emotional intelligence बहुत हाई होता है जिनको जो अपने आप पर control करना जानते है self-management, self-regulation करना जानते है गुसा जादा जिनको नहीं आता है जिसे हम कहते है easy, easy language में हम लोग कहते है maturity जिनके अंदर maturity जादा होती है, वो लोग काफी successful होते है दूसरी चीज जो बहुत successful आपको बनाती है वो होती है technical competence आप जिस भी field में हो उसमें क्या आप mastery कर सकते हो deep technical mastery ला सकते हो ही भी वो एक दूसरा element होता है तीसरा जो element होता है वो भी एक softer aspect है वो softer aspect है, how do you connect with people interpersonal skills आपके कैसे हैं because ये एक प्रमानित चीज है ये proven fact है कि beyond a point IQ का कोई relevance नहीं रहता है आपको अगर एक point के वाग ग्रो करना है तो आपको emotionally intelligent रहना पड़ेगा तो तीसरा element होगा inter-personal skills because आपकी पूरी दुनिया लोगों के around ही होने वाली है आप लोगों के साथ काम करोगी या लोगों को लेके काम करोगी तो ये तीन चीज़े आपको definitely चाहिए होगी और ये बहुत बड़े success के जो parameters या success factor आप कह सकते हैं ये बहुत जानके हमारे दर्शकों खुशी होगी कि उन्हें उनका emotional intelligence, उनके technical skills और उनके जो interpersonal skills है उनको अगर improve करने के लिए बहुत सारे माध्यम आज YouTube, again online courses, ये सारे माध्यम उपलब्द है और उनके जरीए वो ये तीनो skills डेवलब कर सकते हैं और आपके तज़ुर्वे के सबसे आपके guidance के according वो उनके career में growth ला सकते हैं Sir, आप हमारे चैनल पे आए और हमारे दर्शकों के लिए अच्छा guidance किया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद Thank you sir, thank you for being a part of our journey Thank you very much, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत अच्छा लगा दर्शकों से बात करके और सबको हार देक शुपकाम है, stay safe, stay healthy और मैं आपको एक जाते जाते बताना चाहता हूँ कि अतुल्य सर का एक YouTube चैनल है HR Shots with अतुल्य और उससे सबस्ट्राइब करना ना बुले Thank you